आप और आपका दिमाग दोनों एक नहीं है अगर आपने प्रिग्रामिंग लेंग्विज सीख रखी है तो आप जानते होंगे कि कोटिंग की पहली लाइन लिखने में और कम्पीटर द्वारा दिये गए रिस्पोंस को देखने में अलेक ही मज़ा आता है स्क्रीन पर एक सेंटेंस लिखने जैसा एक चोटा सा स्टेप भी बहुत बड़ी बड़ी पॉसिबिलिटीज की शुरुआत रती है माइन्ड हैकिंग के साथ भी कुछ ऐसा ही है जहां माइन्ड वो कम्पीटर है जिसे आपको प्रिग्राम करना है माइन्ड हैकिंग ये अनिलाइज करने में आपकी मदद करता है कि आप आखर चाहते क्या हैं और फिर उस काम को करने के लिए अपने माइन्ड को रिप्रोग्राम कर सकते हैं इस समरी में दिये गए लेसन अपने माइन्ड और जिंदगी को कंट्रोल करने के लिए एक मैनूल से हैं जिनको फॉलो करके आप बहुत सारी अपॉर्चिनिटी कैप्चिर कर सकते हैं इस समरी में आप जानेंगी अपना कॉंस्टूरिशन कैसे बढ़ाया जाए जेफ बेजोज को जो चाहिए था वो नहीं कैसे मिला और क्यों आपको शावर लेते वक्त मुस्कुराना चाहिए तो चलिए शुरू करते हैं जॉन नेश एक नोबल प्राइज विनिंग मैथमेटिशियन थे जिन्होंने पेरानॉइड सीजोफरेनिया हो गया था नतीज़तन उन्हें लगता था कि वो कोई मसीहा हैं जिसे नियू यॉक टाइम्स के जरीए एलियन्स कॉन्टेक्ट कर रही हैं अपनी बिमारी की वज़ज़ से उन्हें बहुत सारे इंस्टिटूशन में वक्त गुजारा लेकिन एक अलग बात ये हुई कि उन्होंने अपने दिमाग को अपने हिसाब से ढालना सीख लिया था उन्हें पता चल गया था कि अपनी बिमारी के सिम्टम्स पर कंट्रूल कैसे पाया जाए अपने दिमाग पर कंट्रूल पाना उनकी सकस्स का बहुत important मोर रहा है क्यों न ये दिमाग पर कंट्रोल पाने वाली बात पर थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट किया जाए अपनी आखे बंद कीजिए और दिमाग के बारे में सोचिए आख बंद होने की वज़े से संसेशन महसूस करने के अलावा आपने नोटिस किया होगा कि आपका दिमाग कुछ सोच रहा है ऐसा इसी लिए है क्योंकि आप और आपका दिमाग दोनों एक नहीं है आपका दिमाग कम्पीटर की एक यूजर की तरह है जिसे पता है कि आपको दिन भर में क्या क्या चाहिए लेकिन आप एक सूपर यूजर की तरह हैं जिसे ना सिर्फ दिमाग तक पहुँच हासिल है बलकि दिमाग के काम करने की तरीके पर भी एक्सेस है अपने दिमाग पर पूरा कंट्रूल पाना एकदम सूपर यूजर की आईडी से कम्पिटर पर लॉग इन करना है जिसका हर सेटिंग और सिक्यूरिटी पर एक्सेस होता है यह सुनकर ऐसा लगता है जैसे कम्पिटर में सूपर यूजर की रूप में लॉग इन करने की तरह अपने माइन में भी सूपर यूजर की रूप में लॉग इन करना आसान है लेकिन ऐसा नहीं है आप बहुत सो समझकर अपनी आपको अपने दिमाग का सूपर यूजर तो बनाते हैं लेकिन पलक जब वकते ही यूजर मोड में आ जाते हैं और आपको पता ही नहीं चलता लेकिन प्रैक्टिस करके धीरे धीरे आप अपने दिमाग में सूपर यूजर की बारे में सोचते हैं जिसे Meta Thinking कहते हैं हमारी रोज मरा की जिंदगी में कामों को पूरा करने, फैसला लेने और आगे बढ़ने के लिए Thinking जरूरी है वहीं दूसरी तरफ Meta Thinking का मतलब है अपने Thought Process को Analyze करना और देखना कि कैसे आपका Thought, आपके Emotions, काम और जिंदगी पर असर डाल रहा है जब आप एक Mind Hacker बन जाएंगे तो Thinking और Meta Thinking के बीच में बड़ी आसानी से स्विच कर सकेंगे क्योंकि Mind Hackers ये काम बहुत आसानी से कर लेते हैं, अगली 24 घंटे में अपने Mind के Awareness में गुजारिए, सिर्फ इतना नोटिस कीजिए कि आपका दिमाग क्या सूच रहा है अभी के लिए बस Observe करना ही काफी होगा वक्त के साथ ये Awareness आपकी आदत बन जाएगी और इसी Awareness का इस्तेमाल करके अपने Mind और खुद के बीच में फर्क करना है कि Mind Hacking का पहला नियम अपने और दिमाग के बीच का फर्क समझना ही है अपने भटके हुई ध्यान को वापस लियाना Mind Hacking के लिए सबसे ज्यादा जुरूरी है आपने शायदिया रेलाइज ना किया हूँ लेकिन Attention दो तरह की होती है Volunteer और Reflexive किसी चीज़ पर आपका ध्यान खुद बखुद चला जाता है उसे Reflexive कहते हैं और जिस चीज़ पर आप जानबूच कर ध्यान डालते हैं उस Attention को Volunteer कहते हैं फिलहाल अपने ध्यान को इस समरी की तरफ मोड़ कर आप Volunteer Attention Experience कर सकते हैं और Reflexive Attention उसे कहते हैं जब बिना किसी अफ़र्ट के आपका ध्यान किसी तरफ चला जाता है जैसे जब कोई आपका नाम बुलाता है लेकिन आप अपने Volunteer Attention को Strong और Reflexive Attention को वीक कर सकते हैं पहला स्टैप अपने Digital Destruction को दूर करना है 1960 में Russian Psychologist Bluma से गानिक द्वारा की गई रिसर्च में पता चलता है कि जब तक कोई काम पूरा नहीं होता हमारा दिमाग Psychic Anxiety से गुजर रहा होता है चुकि आपका दिमाग किसी भी तरह के Distraction को एक Uncomplete Task की तरह समझता है इसलिए जब आप इन Destruction से दूर रहते हैं तो खुश रहते हैं सोशल मेरिया नोटिफिकेशन बंद कर दीजिए चैटिंग के लिए Limited Time रखे Newsletters को Unsubscribe कर दीजिए और टीवी थोड़ा सा कम देखे क्यों न आप अभी से शुरुआत करें एक घंटे के लिए इन सभी डिस्ट्रेक्शन से दूर हो जाएए और एक घंटे बाद हफ़ते और आगे के लिए अपना schedule बना लीजिए जब आपके ये डिस्ट्रेक्शन कम हो जाएंगे तो आपके पास meditation के लिए वक्त होगा आप असानी से अपने दिमाग को ज़्यादा focus करने के लिए train कर सकेंगे mind hacking के लिए इस तरह के concentration training बहुत ज़रूरी है कोई comfortable position तलाश ये उस position में जाकर अपनी आँख बंद कीजिए और सांसों पर focus कीजिए अगले कुछ minute के लिए अपनी body को एकदम relax कर दीजिए और अपनी सर से पाओं तक एक तरह से body को scan कीजिए और फिर वापस आजाईए अगले 20 minute तक अपनी सांसों पर focus कीजिए ये आपका concentration बढ़ाता है जब भी आपका ध्यान भटकने लगी उसे अपनी सांसों पर वापस ले आईए अप वर्ज कीजिए कि आपका focus strong होता जा रहा है और आपका मन भटकना कम हो गया है इस concentration training को अपनी आदत बनाने के लिए आप हर meditation के बाद अपने आपको कुछ reward दे सकते हैं इसके लिए आपको consistent रहना होगा हर रोज किसी एक time पर meditate कीजिए रोज वेट कर अपने bedroom में आपी concentration जॉइनिंग कर सकते हैं इसके लिए आप alarm सैट कर सकते हैं और हर रोज training complete करने के बाद अपने आपको coffee, shower या फिर चोटा सा nap जैसा कुछ reward देजिए शुरुआत में ये थोड़ा मुश्किल हो सकता है लेकिन वक्त के साथ आसान हो जाएगा आप अपने दिमाग की driving seat पर आ जाएंगे और analyze करके अपने हिसाब से changes कर सकेंगे इसके बारे में details से हम आगे जानेंगे अपनी कम्यों को दूर करके आप अपनी life की quality बहतर कर सकते हैं आपके दिमाग में भी computer की तरह programming loops होते हैं loop एक repeated sequence होता है जो कहीं पर बहुत जाने या कुछ कर लेनी के बाद ही रुखता है अपनी meeting reminder का example लेजिए कि programming sequence meeting के पूरे हो जाने तक time audit को check करता रहता है यह सिर्फ एक ही example है आपका computer ऐसे second loop perform करता है ताकि आपको एक बहतर user experience मिल सके जब आप new bone थे तो आपके अंदर बस जरूरी चीज़ हैं थी खाना, fresh होना, रोना और जो जाना लेकिन धीरे धीरे आपने नई चीज़े सीखी और नया loop develop किया लगब तीन साल की उम्र में आप एक अच्छे self programmer बन गए और सैक डूँ सवाल पूछने लगे आने वाले कुछ सालों में आपके अंदर loops का एक सोफिस्टिकेटड जाल डेवलप हो गया जो मिलकर आपके skill आदत और personality को define करता है इन में से बहुत सारी चीज़े आपके अंदर आपके असपास के environment की वज़स से develop हुई है अगर आपको ये कहा जाता रहा होगा कि आप intelligent है तो आप अपनी problem के बारे में बढ़ी आसानी से बात कर लेते होंगे अगर आपके parents पैसे को लेकर careful रहते हैं तो हो सकता है ये quality आपके अंदर भी automatically develop हो गई हो medication के जरीए आप अतालगा सकते हैं कि कैसे आप इन loops के दुआरा controlled हो रहे हैं ये positive और negative दोनों होते हैं नतीज़तन इनका असर आपकी life quality पर पड़ता है लेकिन आप practice के जरीए अपने negative loops को दूर कर जन्दगी को लेकर अपना नजरिया बहतर कर सकते हैं एक तरीका अपने आप से लगातार ये सवाल पूछना है कि क्यों आपके जिन्दगी का कोई एक हिस्दा आपको इतनी तकलीफ दे रहा है आप जारेंगे कि इस problem की असल वज़े कहीं और है मिसाल के तर पर अगर आपको रात में अकेली चलने में डर लगता है तो सुचते होंगे कि ये डर अंधेरे में दूर तक ना देखवाने की वज़े से है या फिर आप अंधेरे में आप पता नहीं लगा सकते हैं कि क्या कोई आपका पीछा तो नहीं कर रहा है आखिर में जाकर आप कहेंगे कि दुनिया सेफ नहीं है इसलिए अंधेरे में चलने से डर लगता है नेगिटिव लूप को समझने का एक दूसरा तरीका सबसे खराब सिचुईशन को इमेजिन करना है हो सकता है आप पैसे खर्च करने को लेकर कमफटिबल ना हो पुरिस्त पुरा क्या हो सकता है शायद आप अपना किरायना दे पाए आपको घर से निकाल दिया जाए हो सकता है आपके पास खाने भीने की कम ही आ जाए और यही सारी चीज़ें आपके मन में यह खयाल बैठा देती हैं कि पैसा खर्च करना खतरनाक हो सकता है आगे हम जानेगे कि कैसे इने नेगेटिव लूप से चुटकारा पाने के लिए आप पॉजिटिव लूप क्रेट कर सकते हैं लेकिन उससे पहले चली इमाजिनेशन की पावर की बारे में क्लिक करके ओर्डर कर सकें यह काफी मश्किल था लेकिन वो जानते थे कि एक क्लिक करके शॉपिंग करना बहुत आसान होगा पहले प्रोटोटाइप पर बारा क्लिक करने पड़ते थे उसके अपने अलग कारेंट थे लेकिन जेफ बेजोज अड़े हुए थे बहुत महनत करने के बाद टीम आखरकार टू क्लिक वर्जन डेवलप करने में कामयाब हो गई थी एक क्लिक ओर्डर करने के लिए और दूसरा खरीदारी कन्फर्म करने के लिए टीम को लगा कि ये बहुत अच्छा वर्जन है क्योंकि इसे सामने वाले से ये कन्फर्म किया जा सकेगा कि वो पाटिकोलर सामान खरीदा जाता है या नहीं लेकिन वेजोज को ये पसंद नहीं आया अखरकार टीम ने कैंसलेशन सिस्टम डेवलप करके मैं जो उसके खाहिश पूरी कर दी दूसरे ऑनलाइन रिटेलर्स पीचे पीचे काम कर रहे थे ये जानना बहुत आसान है कि हम क्या नहीं जाते हैं लेकिन ये डिसकवर करना कि अगर हम चाहते क्या है बहुत मुश्किल है 10-20 साल की बात जोड़ दीजी बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं है कि वो अपने आपको अगली 5 साल में कहां दीखना चाहते हैं रिसर्च से पता चलता है कि जो लोग अपने फ्यूचर वर्जन की बारी में लिखने के लिए हर रोज 20 मिनट देते हैं वो आम तोर पर ज्यादा खुशाल से हत्मंद और पॉजिटिव होते हैं ये कारगर इसलिए थाबित होता है क्योंकि बहुत हद तक हमारी रियालिटी की शुरुआत एक इमाजिनेशन से ही होती है एक सिंपल से नाइट आउट के लिए पहले आपको अपने दिमाग में उसे प्लैन करना पड़ता है किसी भी चीज़ के होने के लिए पहले उसे आपके दिमाग से होकर गुज़र दा होता है और एक माइंड हैकर के तौर पर आपके पास इसे बहुत सारे तरीखे हैं जिस से आप अपनी IMAGINATION को कंट्रोल और पावरफूल कर सकते हैं इन पांच IMAGINATION गेम को ट्राई कर के देखिए IMAGIN कीजिए कि आप अपने दिमाग में मूड चिप इंसर्ट कर सकते हैं इस चिप में सर्फ एक ही मूर होगा आप सोचिए कि वो कौन सा मूड होगा जिस पर आप स्विच करना चाहेंगे दूसरा इमेजिन किजिए कि आपके पास दुनिया का सारह पैसा है अब एक शब्द में डिसाइड किजिए कि वो एक चीज क्या होगी जिसे आप खरीदना चाहेंगे तीसरा सोचिए कि जिनी आपके एक इचाप पूरी करने को तयार है इसी कौन से चीज है जो आप उससे मांगेंगे चौती ये कि आप दुनिया को एक चीज दे कर इस दुनिया को बहतर बना सकते हैं वो चीज कौन से होगी आखर में यह सोच कर दिखें कि आपको मरने के बाद आपके दोस्त कैसे याद करेंगे वो एक शब्द चुनिये जिसके द्वारा आप याद किये जाना चाहेंगे अब इन पांच शब्दों को लिख लिजिए क्योंकि इन पाच शब्दों का इस्तेमाल आप positive loop create करने में करेंगे जिसकी बारे में हम आगे जानेंगे positive thought loop का इस्तेमाल करके अपनी दिमाग को reprogram कीजिए Benjamin Franklin जो की एक mind hacker थे उन्होंने उन तेरा होबियों से जुड़ा एक experiment डिजाइन किया जिसे वो adopt करना जाते थे उन तेरा खासियतों में खाने और पीने के दोरां अंदसायम रखना तब ही बोलना जब कुछ अच्छा बोलने को हो खुद को अपनी घर को और अपनी work place को साफ रखना और वही कहना जो कहना चाहते हैं शामिल था ये चीज़े उनका positive thought loop बनी उन्होंने हर हफ़ते अपना program चेक करने के लिए tracking system भी develop किया उन्होंने हर एक खासियत की row बनाई और हफ़ते की दिनों को column में लिखा और जब भी वो उन होबियों से जुड़े standard को पूरा नहीं कर पाते थे तो वहाँ पर टिक मार्क लगा देते इससे उन्हें अपना goal समझने में आसानी होती और धीरे धीरे ये टिक मार्क भी कम होते चले गए हालाकि उन्होंने ये system experiment के तोर पे शुरू किया था लेकिन अपनी जिंदगी के एक बड़े हिस्से में इस system को apply किया ऐसा इसी लिए है क्योंकि लोग negative feedback के मकाबले positive feedback के तरफ बहतर तरीके से respond करते हैं ये चीज़ स्वीटन के stock home में किये गए एक research में थाबित हुई जहांपर speed limit के under driving monitor की जाती थी क्योंकि drivers को chance दिया गया था कि अगर वो rules को follow करते हैं तो उन्हें speeding fine से collect किये गए पैसों का कुछ हिस्सा reward के दौर पर दिया जाएगा नतीज़तन average driving speed 32 सिखट कर 25 km पर hour हो गई मतलब negative loops को हटाना काफी नहीं है आपको negative loop की जगे positive loops को लाना होगा और एक hacker होने के नाते आप ये कर सकते हैं कुछ दिर पहले हमने जो 5 सवालों के जवाब हासिल किये थे अब उन जवाबों के इस्तेमाल का वक्त आगया है जब आप अपने positive thought loop लिख रहे होंगे तब वो जवाब आपके काम आएंगे ध्यान रखे कि बहतर असर के लिए आपके जवाब जोटे होने चाहिए जब भी आप लिख रहे हों तो first person singular positive words का इस्तेमाल करिए और सोचिए कि इसको apply कैसे कर सकते हैं इसके साथ ही ये भी सोचिए कि आप खुद को और society को फायदा कैसे पहुचा सकते हैं inspiration के लिए आप नीचे दिये गए कुछ positive thought loop को देख सकते हैं आप कैसा महसूस कर रहे हैं आप ही कह सकते हैं मैं confident हूँ या फिर अपनी जिन्दकी को लेकर सुकून में हूँ आप क्या करना चाहते हैं जवाब हो सकता है मैं traveler हूँ या फिर मैं एक नई language सीख रहा हूँ आप क्या हासिल करना चाहते हैं जवाब हो सकता है कि मेरे पास Paris में एक apartment है आप दोसरों को क्या देना चाहते हैं मैं under privilege लोगों को internet की connectivity प्रोवाइड कर रहा हूँ या फिर अपने बच्चों की अच्छी परवरिष्ट कर रहा हूँ आप क्या बनना चाहते हैं मैं इमानदार और एक generous इंसान हूँ अपने positive loop को decide करने के लिए बहुत सूचने की जुरत पढ़ते हैं लेकिन ये जाया नहीं जाएगा अपनी negative loop की जगे positive loop लाकर आप जो बनना चाहते हैं वो बन सकते हैं चीजों को लिखना, अपनी positive loop में दोहराना और मुस्कुराना, अपनी goal को achieve करने में आपके लिए मददगार हो सकता है लिखने में एक अलग ही बात है, अलग ही power Thomas Edison अपनी हर idea को सबसे पहले लिखते थे किसी भी invention का पहला step, idea को लिखना ही होता था अपनी जिन्दगी के बड़े साथियों के बारे में सोच कर देखें चाहे वो life changing रही हो या simple से new year के resolution मुम्किन है कि अगर आपने उन्हें लिखा ना हो तो वो पूरे भी ना हुए हो चली 2008 में weight loss strategy पर की गई study के बारे में थोड़ा सा जानते हैं participant के एक group को अपने साथ food diary रखने के लिए कहा गया उन्होंने क्या खाया इस बात का reminder होने की वज़ा से वो खाने की मामले में बहतर फैसले ले सकते थे यह चीज उन्हें अपना weight loss goal achieve करने में मददगार साबित होई लिखने के लिए चाहे आप pen paper का इस्तेमाल करें या फिर phone और laptop का जब आप चीजों को लिखते हैं यह आपकी mind hacking ability को strong करने के साथी उन चीजों पर अमल करने की possibility भी बढ़ा देता है अब ऐसा नहीं है कि आप जो भी लिखेंगे वो पूरा कर लेंगे लेकिन कहीं से तो शुरुआत करनी ही होगी आप जो भी लिखते हैं उसे हर रोज देखना clarity हासिल करने में आपकी मदद करता है जब आपको आपके goal के लिए लगाता remind किया जाता रहता है तो आप ज्यादा focused रहते हैं हर बार आपकी positive thought loop और ज्यादा concentrate होते चले जाते हैं और जितना ज्यादा आपकी positive thought concentrate होंगे उतना ही ज्यादा अपनी goal को achieve करने के लिए opportunity पहचान पाएंगे चीजों को लिखकर हर रोज उने पढ़कर और उनमें जरूरी चेंज करके आप अपनी goal को achieve करने की तरफ आगे बढ़ रहे होते हैं क्योंकि repeat करना बहुत जरूरी है अपनी positive thought loop को उन जगों पर reminder के तोर पर set करके देखिए जहां आपकी नजर उन पर बढ़ती रहेगी जसे की बातरों mirror, calendar या फिर laptop के screen नई comedian के लिए जानी की सलापर अमल करना भी फाइदमंद हो सकता है वो कहते हैं चेंज को मत तोड़िये अच्छा या बुरा जैरी हार रोज जोग लिखा करते थे इसलिए ज्यादा तर language learning app इस बात का track रखते हैं कि आपने बिना disturbance के कितने दिन लगातार practice की है या पढ़ाई की है लगातार बिना chain को break करें आगे बढ़ते रहने और पिछला record तोड़ने का अलग ही मज़ा है इस तरह बिना chain को break किये लगातार अपने positive thought loop को visualize करने से ये चीज़ें आपके दिमाग में बैट जाती है और हाँ जब ही आप अपने positive thought loop को repeat करें तो smile ज़रूर केजिए चाहे आप shower ले रहे हूं किसी से बात कर रहे हूं line में हूं या low feel कर रहे हूं ये simple से smile आपका goal achieve करने के लिए आपको और ज़्यादा positive और energetic बना देती है अपने दिमाग में inspiration लेकर चलिए लोगों के साथ collaborate कीजिए और सबसे important action लेजिए Serbian American inventor Nikola Tesla जो Thomas Edison की साथ war of current के लिए जाने जाते हैं एक visual think करते उनकी काम करने के disorganized तरीके के पीछे की वज़ा अपने दिमाग में बहुत सारी तस्वीरे देख ले रहा था वो problem के आने से पहले ही उनने solve करने और जल्दी फैसले लेने के लिए mental inspiration के इस्तेमाल करते थे हो सकता है आप Tesla की तरह तेज़ ना हो लेकिन फिर भी आप कोई भी situation आगी चलकर वैसी होगी इस बात का अंदाजा लगा कर mental inspiration पर काम कर सकते हैं research बताती है कि अगर आपने किसी goal को अपनी positive loop की तरह इमाजन कर रखा है और वहां तक पहुँचने को भी इमाजन करते हैं तो मुम्किन है कि आप उस goal को achieve करने मिसाल के तोर पर अगर आपका goal Oscar winning director बनना है तो सिर्फ award जीतने को imagine मत कीजिए बलकि उस रास्ते पर आने वाली हर मुश्किल को भी imagine कीजिए computer की तरह ही जब आपका दिमाग network से connect हो जाता है तो वो और भी powerful हो जाता है जाहे online हो या face to face लोगों के साथ जुड़ना आपके success के chances को बढ़ा सकता है क्यों ना आप अपने जैसे ही goal रखने वालों का local meetup attend करें अगर ऐसा कोई meetup नहीं हो रहा है तो आप खुद ही organize कीजिए और अलग-अलग background के लोगों को invite कीजिए कुल मिलाकर आपको लोगों के साथ करनेक्ट करने के लिए अपना idea शेयर करना है लोगों की मदद करके आप अपनी भी मदद कर रहे होंगे हर mind hacker को action लेने की जरूरत है बढ़ना कुछ भी नहीं बद लेगा अपने goal को चोटे-चोटे हिस्तों में बाट की और उन्हें manageable sub goals में divide करके आगे बढ़िए इस तरीके से अपनी मनजल पर पहुँचना आपके लिए असान हो जाएगा आपका sub goal laser होना चाहिए मतलब limited, achievable, specific, evaluated और repeatable अपनी sub goals को बहुत चोटा रखे क्योंकि limited time period में इन्हें हर हाल में अचीव किया जाना है इन चोटे-चोटे goals को अचीव कर लिना इस बात की guarantee है कि आप आगे भी motivated रहेंगे पिसाल के तौर पर हफते में 3 दिन 20 minute exercise कीजिए ये goal इतने specific होने चाहिए कि आप ये evaluate कर सकें कि आपने उन्हें अचीव किया है या नहीं ऐसा sub goal बनाएए जिसे आप repeat कर सकें कुछ ऐसे जरूर होंगे जिने एक बार किया जा सके लेकिन उन में से जो best होंगे वो आपकी आदत बन जाएंगे हर रोज concentration, training और positive loop लिखने के बाद कम से कम start second दिमाग में अपना future goal visualize कीजिए एक ऐसा sub goal बनाएए जो लेजर शब्द की शर्तों को पूरा करता हो और इसे पूरा करने के बाद चेक सरूर कीजिए अब जब कि आपने mind hacking के बारे में इतना सब को जान लिया है तो आप खुद को और इस दुनिया को बदलने के लिए तयार है खुल मिलाकर एक mind hacker होने के नाते आपके पास अपनी जिन्दगी बदलने की ताकत है अपनी गलतियों को analyze करके negative loops, positive loops में बदल कर और आप जो भी चाहते हैं उसे imagine करके अपना mind code fix कीजिए अपनी मंजल तक पहुचने के लिए वहाँ तक पहुचने के साथ उस मंजल तक जाने वाले रास्ते को अपनी दिमाग में visualize कीजिए determination, दूसरों के साथ collaboration और एक प्यारी सी smile की मदद से अपना mind hacker करके आप अपना best version achieve कर सकते हैं क्या करें? फिलहाल के लिए सिर्फ इतना decide कीजिए कि आप कब और कहा mind hacking practice करेंगे आप 21 दिनों तक mind hacking practice करके अपनी life पूरी तर्यकिस से बदल सकते हैं इसकी शुरुआत आप एक paper पर hello world लेकर mind hacking.ng पर mind hacking community से जोड़ने से कर सकते हैं ये पहला कदम उठाइए और अपनी जिन्दगी में बहुत आगे जाने के लिए तयार हो जाएए